प्यारे बच्चों, welcome है आपका, वो भी balloon bindass में। सब्सक्राइब और लाइक।
गर्मियों का मौसम होता है, टोना चिड़िया का घोंसला धूप में होता है, क्योंकि कड़कती गर्मी से धूप ज़्यादा होती है, इनके चेहरे जल रहे होते हैं। अरे बच्चों, मैं आप लोगों को एक ठंडी छांव के पेड़ के नीचे बना के दूंगी घोंसला। चलो इधर से चलते हैं, बहुत गर्मी हो रही है, ऐसे लग रहा है धूप की वजह से हमारा चेहरा झुलस जाएगा। ऐसे ही टोना चिड़िया धूप में अपने बच्चों को लेके चली जाती है और जाते जाते बच्चों धूप ज्यादा है, जल्दी चलो ढूंढते हैं कोई अच्छा सा पेड़ और ठंडे पेड़ के नीचे मैं आपको घोंसला बना दूंगी। इनके बच्चे बहुत छोटे होते हैं तो टोना चिड़िया अपने बच्चों को लेके जा रही होती है। अरे बच्चों, ये घना जंगल है, हम इधर ही ढूंढते हैं। उनको एक पेड़ मिलता है, मैं इसके ऊपर आप लोगों को एक घोंसला बना के दूंगी। जरा नीचे छांव में, ठंडी छांव में बैठो और मैं आप लोगों को एक घोंसला, जरा मैं तिनके लेके आती हूँ। ऐसे ही चली जाती है। बच्चे बातें कर रहे होते हैं तो इसमें काली कौवी का घर होता है। अरे कौन से बच्चे हो, कहाँ से आई हो, चले जाओ यहाँ से, मेरी नींद हराम कर दी, मेरे पेड़ के नीचे क्यों आके बैठे हो, जाओ भाग जाओ। ऐसे ही बच्चों को काली कौवी भगा देती है और बच्चे दूसरी तरफ जाके धूप में बैठ जाते हैं। अरे बच्चों, मैं तिनके लेके आई थी, क्यों इधर आ गए हो? मम्मा, वो आंटी काली कौवी का घर था उधर नीचे, उसने कहा मुझे नींद से जगा दिया। अरे मनहूस मारी, वो तो मनहूस कौवे हैं, मैं आप लोगों को और जगह पे बना दूंगी घर, क्योंकि ये तो हमें सुकून से नहीं रहने देंगे। चलो चलते हैं। और अपने बच्चों को नदी के किनारे लेके जाती है। मम्मा, यहाँ पे ठंडा पेड़ है और यहाँ पे पानी भी है और इधर ठंडी हवा आ रही है, हमें इधर घोंसला बना के दो। नहीं बेटा, हर कोई आता रहता है, यहाँ पे फिशे पकड़ने भी आते हैं, आप लोगों को खतरा होगा। मैं भोजन कैसे? अरे पानी पीने आता है और टोना चिड़िया से पूछता है, अरे बहन कहाँ से आई हो, यहाँ की तो नहीं लग रही। हाँ भाई जी, आपको नहीं पता, मैं उधर से आई हूँ दूसरे जंगल से, मुझे घोंसला बनाने के लिए जगह नहीं मिल रही। ऐसे ही तोता मिठू इसको अपने घोंसले के पास ले आता है जो बनानों का पेड़ों का घर बगीचा था। अरे बहन, इधर कोई खतरा नहीं है, आप इधर। तोता की मिठू की बात मान के टोना चिड़िया इधर अपना एक पत्तों का घोंसला बनाती है, क्योंकि इसके बच्चे बहुत छोटे होते हैं। अरे मिठू जी, हमें यहाँ पे कोई तंग तो नहीं करेगा? नहीं नहीं, कोई नहीं तंग करेगा, इधर किसी का राज नहीं है, बस आप हम दोनों रहेंगे। अब इसे ही तोता मिठू चला जाता है और टोना चिड़िया केले खाने के लिए बैठ जाती है और अपने बच्चों को पेट भरवा के और खिला पिला के बैठी होती है। अब खुद भी खाना खा रही होती है। अरे काली कभी मनहूस हमें नहीं रहने दिया। बच्चों, आप लोगों को कैसी लगी हमारी कहानी? अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करना और शेयर भी ज़रूर करना। लाइक करना ना भूलना।